Hello everyone, welcome to the FireShark. So guys, video में हम बात करेंगे EtherChannel के बारे में। EtherChannel क्या होता है? बेसिकली कॉन्सेप्ट में बताऊं तो सिनेरियो कुछ ऐसा होता है जैसे हम रिडंडेंट लिंक्स क्रिएट करते हैं, ठीक है, जो हमारे लेयर टू डिवाइसेस होती हैं। लेयर टू पे हम बात करें जो हमारे स्विचेस होते हैं, ठीक है, उसमें अगर हम redundancy क्रिएट कर देते हैं तो हमारे जो S T P spanning tree protocol क्या करता है, हमारे रिडंडेंट लिंक को क्या कर देता है, ब्लॉक कर देता है, सिर्फ एक ही लिंक को वो ऑन रखता है, ठीक है, डिजायरेबल सॉरी डिजायरेबल मोड में रखता है ताकि डेटा फॉरवर्डिंग के लिए, ठीक है। और वहाँ पे क्या होता है, रिडंडेंट लिंक को यहाँ पे क्या कर दिया जाता है, ब्लॉक कर दिया जाता है। बट हमको तो ऐसा चाहिए नहीं कि हम हमारा जो रिडंडेंट लिंक है हम उसको बना रहे हैं तो वो हमारा ब्लॉक हो, ठीक है। तो उसके लिए कॉन्सेप्ट आया EtherChannel का। EtherChannel बेसिकली क्या करता है, ये रिडंडेंट लिंक को मल्टीपल लिंक्स को एक मतलब बाइंड करके एक logical link बना देता है। मतलब वो कुछ एक ही लिंक, मतलब लॉजिकली वो एक ही लिंक दिखेगा, मतलब मतलब ग्रुप कर दिया जाता है। जैसे कि यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ पे दो इंटरफेसेस, यहाँ पे दो लिंक्स हैं, इनको ग्रुप करके लॉजिकली एक ही लिंक बना दिया गया। इस कॉन्सेप्ट को क्या बोलते हैं, EtherChannel बोलते हैं, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे क्या हो रहा है, The EtherChannel is a method of logically binding or port or link aggregation the redundant link to provide high speed data transfer। मतलब अब ये जो logical link हम बना रहे हैं, ठीक है, इससे क्या होगा, जो डेटा ट्रांसफ़र होगा वो क्या होगा, आ, मतलब लाइक हाई स्पीड पे होगा। मतलब यहाँ पे वैसे तो यहाँ पे logical link एक ही बन गया है, बट यहाँ पे जो वैसे तो दो लिंक है यहाँ पे, ठीक है, जो जब डेटा ट्रांसफ़र करा जाता है, जो traffic सेंड करा जाता है, वो दोनों जो मतलब दोनों यहाँ पे दो ज़रूरी नहीं है, ठीक है, जितने भी हम लिंक ले रहे हैं, ठीक है, उन लिंक्स पे डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है, जिसकी वजह से स्पीड इन्हेंस होती है, load balancing होती है, ठीक है। तो इससे क्या होता है, स्पीड हमारी अच्छी खासी हो जाती है, मतलब हाई स्पीड डेटा ट्रांसफ़र होता है, इसलिए हम EtherChannel का यूज़ करते हैं। और यहाँ पे ये ब्लॉकिंग वाला मतलब एस टी पी जो ब्लॉक कर देता है हमारे रिडंडेंट लिंक को, ये भी हमारा यहाँ से हट जाता है। तो इस वजह से हमारा जो कॉन्सेप्ट आया EtherChannel का, इस तरीके से होता है, कुछ इस तरीके से सिनेरियो होता है जैसा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। अब हम बात करते हैं किस तरीके से हम इसको कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, ठीक है, कॉन्फ़िग सॉरी कॉन्फ़िगरिंग EtherChannel, ठीक है, इसके प्रोटोकॉल देखते हैं। सबसे पहले एक तो होता है डायनेमिकली हम इसको कर सकते हैं, एक मैनुअली। हर चीज़ को या तो मैनुअली होगी या तो हम खुद कर सकते हैं, ठीक है, मैनुअल जाके, या फिर डायनेमिकली। अब डायनेमिक डायनेमिकली इसके अंदर प्रोटोकॉल होते हैं, दो प्रोटोकॉल होते हैं, एक तो link aggregation control protocol होता है, ठीक है, एक होता है पोर्ट aggregation प्रोटोकॉल होता है, ठीक है। तो अब इनके हम बात करें तो हमारा जो link aggregation protocol होता है, ठीक है, ये I triple E open standard protocol होता है, ठीक है। बेसिकली ये क्या है, ओपन स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है, कोई भी इसका यूज़, कोई भी वेंडर इसका यूज़ कर सकता है, ठीक है। और लाइक।
This has two channel modes. इसमें क्या होता है, दो चैनल मोड होते हैं, एक तो एक्टिव मोड होता है, एक पैसिव मोड होता है। एक्टिव मोड क्या होता है, लाइक नेगोशिएशन मोड के अंदर होता है। नेगोशिएशन लाइक फॉरवर्डिंग, मतलब फॉरवर्डिंग स्टेट में होता है ये, ठीक है। Like it initiate the negotiation and tries to form a channel group with the other end, okay. यहाँ पे uh, ये एक्टिव मोड होता है, ठीक है। देन होता है पैसिव मोड। पैसिव मोड होता है, इसके अंदर मतलब does not start link aggregation, यहाँ पे link aggregation या फिर पैकेट नेगोशिएशन यहाँ पर नहीं होता है, ठीक है। तो इस वजह से ये पैसिव होता है। अब हमारा होता है P P A sorry P A G P, ठीक है, जिसको हम पोर्ट aggregation प्रोटोकॉल भी बोलते हैं। ये जो प्रोटोकॉल होता है ये सिस्को प्रिपरेटरी प्रोटोकॉल होता है, मतलब सिस्को डिवाइसेस पे हम इसको यूज़ करते हैं। P A G P has two channel groups, इसके अंदर सॉरी चैनल मोड्स होते हैं, ठीक है। एक डिजायरेबल होता है, ऑटो होता है, ठीक है। ऑटो मोड जो होता है वो बिल्कुल जैसे LACP के अंदर हमारे link aggregation control protocol के अंदर जो हमारा पैसिव मोड था बिल्कुल उस तरीके से काम करता है। मतलब ऑटो मोड में क्या होता है, P A G P does not start any packet negotiation, मतलब यहाँ पे कोई पैकेट नेगोशिएशन नहीं होता, ठीक है। एक तरह से पैसिव मोड भी मतलब इस तरीके से मतलब आ, कह नहीं सकते, बट बिल्कुल पैसिव मोड की तरह ही काम करता है ये, ठीक है, ऑटो मोड जिसको हम बोलते हैं। दूसरा मोड होता है हमारा डिजायरेबल मोड। ये बिल्कुल हमारे जो Link Aggregation Control Protocol के अंदर एक्टिव मोड था बिल्कुल उस तरीके से काम करता है। Meaning desirable mode it initiate the negotiation, यहाँ से नेगोशिएशन होता है, मतलब फॉरवर्डिंग स्टेट होती है एक तरह से, and tries to form a group like like EtherChannel with the other end, ठीक है। इस तरीके से सिनेरियो होता है। तो ये बेसिकली हमारे EtherChannel के प्रोटोकॉल होते हैं। और EtherChannel का हमारा सबसे अच्छा बेनिफिट क्या होता है, ये हाई स्पीड डेटा ट्रांसफ़र करता है, ठीक है। और यहाँ पे हम क्या करते हैं, रिडेंडेंस redundancy का यूज़ करते हैं, और लेकिन redundancy जो लिंक होते हैं, रिडंडेंट लिंक होते हैं, उनको हम एक ही लॉजिकल मतलब ग्रुप, एक ही logical link में हम उसको ग्रुप कर देते हैं, बाइंड अप कर देते हैं, एक उसको logical link बना देते हैं, ठीक है। और लेकिन जो डेटा ट्रांसफ़र होगा वो मल्टीपल लिंक के थ्रू जा रहा होगा, मतलब जो हमारा traffic होता है वो मल्टीपल लिंक पे डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है। और जो हमारी देखो redundancy से क्या इंट्रोड्यूस होता है, लूप, ठीक है, तो लूप इंट्रोड्यूस होता है, लेकिन EtherChannel का जब हम यूज़ करेंगे तो लूप नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि अगर लूप हुआ तो जो हमारा एस टी पी है वो हमारे एक जो रिडंडेंट लिंक को उसको ब्लॉक कर देगा, बट हमको तो ऐसा चाहिए नहीं, हमको redundancy भी चाहिए है और हमको लूप भी नहीं चाहिए, तो उसका यूज़ करते हैं EtherChannel का। So this is all about guys EtherChannel. Thank you.